नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Rj Nursing Academy पर। फ्रेंड्स, आज बात करने वाले एक परमानेंट नर्सिंग ऑफिसर की वैकेंसी के बारे में, जो कि यहाँ पे नर्सिंग ऑफिसर की वैकेंसी है, जिसमें ऑल इंडिया के सभी कैंडिडेट्स इसमें अप्लाई कर सकते हैं। पूरी वैकेंसी के बारे में बात करेंगे। वैकेंसी को JIPMER पांडुचेरी के द्वारा इस वैकेंसी को निकाला गया है, जिसके अंदर पूरी वैकेंसी के बारे में बात करेंगे। और सेंट्रल गवर्नमेंट की ये एक परमानेंट वैकेंसी है, जिसमें सैलरी की अगर बात करें तो लगभग आपका 75,000 के एबव आपका सैलरी पैकेज पर मंथ का यहाँ पे रहने वाला है। देन बात करेंगे कैसे आपको अप्लाई करना है। ऑनलाइन ही फॉर्म को आपको अप्लाई करना है, जिसका डेट भी यहाँ पे दे दिया गया है कि कब से कब तक आपको फॉर्म को अप्लाई करना है। अप्लाई कैसे करना है, क्वालिफिकेशंस के बारे में बात करेंगे, फीस के बारे में बात करेंगे, देन आपका educational जो क्वालिफिकेशंस है उसके बारे में, और इसमें आपका जो एज लिमिट है उसके बारे में बात करेंगे। ए टू जेड जो भी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दी गई है, सिलेबस क्या रहने वाला है, एग्जामिनेशंस कब तक होगा, पूरा डिटेल से आपको स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे मिलने वाला है। तो वैकेंसी JIPMER पांडुचेरी के द्वारा इसको रिक्रूट किया गया है, जिसका ऑफिशियल जो नोटिफिकेशन है उसके बारे में डिटेल से बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे इसके एडवर्टाइजमेंट के बारे में, फिर बात करेंगे उसमें आपको कैसे अप्लाई करना है, क्या क्या इसका सिलेबस रहने वाला है। तो सबसे पहले जो आज का अपडेट, जो 19 अक्टूबर 2023 का ऑफिशियल अपडेट है, उसके बारे में बात कर लेते हैं। फ्रेंड्स, ये Jawaharlal Institutes of the Post Graduate Medical Education Research, जो कि JIPMER पांडुचेरी की वैकेंसी है, उसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो कि 19 अक्टूबर 2023 को रिलीज कर दिया गया है। और वैकेंसी एक परमानेंट वैकेंसी यहाँ पे रहने वाली है, जो कि आज न्यूज़पेपर के अंदर इसका कटिंग यहाँ पे दिया गया है। एडवर्टाइजमेंट नंबर आप यहाँ पे देख सकते हो, नर्सिंग ऑफिसर की वैकेंसी प्लस इसमें और भी वैकेंसी रहने वाली है, तो उसके बारे में बात करेंगे। दिया गया कि applications are invited by the director JIPMER from the eligible Indian national for the following post in the JIPMER Pondicherry and Yanam. Okay, JIPMER Pondicherry और येनम के अंडर ये वैकेंसी रहने वाली है, जिसमें बात करेंगे कि आपका वैकेंसी जो यहाँ पे JIPMER कैंपस दिया गया है, इसके अंदर अलग अलग यहाँ पे येनम और जो पांडुचेरी उनकी वैकेंसी रहने वाली है। देन बात करते हैं वैकेंसी के बारे में, तो ग्रुप बी की वैकेंसी यहाँ पे नर्सिंग ऑफिसर की जो वैकेंसी इसके बारे में बात करते हैं, और ये येनम जो कैंपस है उसके अंदर रहने वाली है। टोटल पोस्ट यहाँ पे 25 नर्सिंग ऑफिसर की पोस्ट रहने वाली है, जिसमें 11 अलग अलग कैटेगरी में इसको डिवाइड कर दिया गया है। अदर भी वैकेंसी रहने वाले, बट बात करेंगे फार्मासिस्ट की वैकेंसी के बारे में। फार्मासिस्ट की 2 पोस्ट है, स्टेनोग्राफर की 1 पोस्ट है, और जूनियर एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट की यहाँ पे 2 पोस्ट रहने वाली है। देन बात करें इसमें as per the decision of JIPMER governing body at least 80% post of the nursing officer are reserve for the female candidates, मतलब इस पोस्ट के अंदर 80-20 का रेशियो आपके लिए यहाँ पे रहने वाला है। तो इसमें जो भी सीट रहने वाले 25 टोटल वैकेंसी, जिसमें से 80% फीमेल के लिए है और 20% यहाँ पे मेल कैंडिडेट्स के लिए वैकेंसी रहने वाली है। देन दिया गया कि the number of the post tentative रहने वाली है, may be changed based on the requirement of the institutes. Any changes will be notified before the selection examinations of a JIPMER website. कोई भी अगर इसमें एग्जाम होता है या कुछ चेंजेज आता है तो इसका ऑफिशियल जो नोटिफिकेशन आपको JIPMER पांडुचेरी की जो वेबसाइट है उसके अंदर आपको मिलने वाला है। देन इसमें हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशंस का दिया गया है तो वो भी आप यहाँ पे विजिट कर सकते हो। और इसमें दिया गया कि the candidates appointed under the horizontal reservations, जो कि आप इसमें सेंट्रल गवर्नमेंट की वैकेंसी है और S C S T W S O B C और अनरिजर्व जिसका भी यहाँ पे कैटेगरी वाइज जो रिजर्वेशंस दिया गया है वो रिजर्वेशंस आपको यहाँ पे मिलने वाला है। Detail regarding age, qualifications, experience, applications fees, mode of the examinations, payment and other conditions और eligibility. The post are available at the JIPMER education, जो इसका वेबसाइट है इस पर आपको मिलने वाला है। ये पेपर की कटिंग है, अभी तक जो इसका डिटेल्ड एडवर्टाइजमेंट है वो रिलीज नहीं किया गया है। जैसे ही डिटेल एडवर्टाइजमेंट इसका रिलीज होता है मैं आपको एक डिटेल वीडियो के बारे में बताने वाला हूँ। देन बात करें इसमें डेट के बारे में तो application should be submitted online ही आपको फॉर्म को सबमिट करना है। Online registration will be tentative start 19/10/2023 को इसका फॉर्म स्टार्ट होने वाला और लास्ट डेट का डेट दिया गया है 16/11/2023 इसका लास्ट डेट यहाँ पे रहने वाला है। तो अच्छी वैकेंसी है, परमानेंट वैकेंसी नर्सिंग ऑफिसर की रहने वाली है, जिसमें 80-20 का रेशियो भी यहाँ पे रखा गया है और टोटल पोस्ट यहाँ पे 25 रखी गई है। देन बात करें इसमें educational क्वालिफिकेशंस के बारे में तो educational क्वालिफिकेशंस वही BSc nursing, post basic BSc nursing और जीएनएम के जो कैंडिडेट्स हैं वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। जीएनएम के पास में 2 ईयर का एक्सपीरियंस भी यहाँ पे मांगा जा सकता है। एप्लीकेशन फीस का एग्जैक्ट आपको जैसे ऑफिशियल नोटिफिकेशंस मिलता है उसमें आपको देखने को मिलेगा। और ये थी एक कंप्लीट इन्फॉर्मेशन सेंट्रल गवर्नमेंट की परमानेंट वैकेंसी है जिसमें सभी कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। फिर भी अगर आपको कोई डाउट हो तो प्लीज़ comment बॉक्स में जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहे, मस्त रहे। धन्यवाद फ्रेंड्स।